नमस्कार आप देखरें डियूसेटीन इंडिया मैं हूँ आपके साथ सपना शुकला मॉस्को में आज इस्लामिक स्टेट ने खून की होली खेली है 140 से जादा लोगों को मौत के घाट उतार दिया गया पूरा रूस किस तरीके से तरह ही माम तरह ही माम कर रहा है पूरा रूस धर आ गया है राश्पती वलादमीर पुतिन ने मॉस्को के क्रॉकर सिटी हॉल पर हुए आतंकी हमले के बाद रूस में राश्ट्रिय शोक घोशित किया है हमले के बाद पुतिन ने एलान किया कि हमलावरों को इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी खून का बदला खून से लिया जाएगा रूस ने अब तक 11 लोगों को गिरफ्तार किया है इनमें 4 हमलावर हैं और 7 लोग उनकी मदद करने वाले बताए गए है इस्लामिक स्टेट के आतंकियों ने 80 से ज़ादा रूस के नागरिकों को बेरैमी से फारिंग खूल कर भून ढाला पुतिन के पास एटम बम है पुतिन के पास दुनिया की बेश कीलती महंगी मेसाईले है पुतिन के पास ऐसी शैतान मिसाईल है जो एक बार में दुनिया के एक दर्जन के कानों पर परमाणू हमले कर सकती है पुतिन के पास ऐसी तोपे हैं जो दुश्मन के बड़े बड़े खिलों को तबाह कर सकती है पुतिन के टैंकों का खौफ रूस के दुश्मनों को ना जीने देता है ना मरने देता है पुतिन के पास लड़ने वाले ऐसे खोखार फौजी हैं कि पुतिन की सत्ता को चुनौती देने की हिम्मत किसी में नहीं लेकिन एक आतंक्वादी संगठन ने पुतिन का सारा घुरूर तोर दिया पूरी दुनिया में इस बाग की चर्चा हो रही है कि आखिर कैसे रूस के अंदर रूस की राजधानी मॉस्कों में इतना बड़ा आतंक्वादी हमला हुआ और पाँच आतंक्वादियों ने असी से ज्यादा रूस के लोगों को मार कर आराम से कार में बैठ कर भागने के आखिर रूस के अंदर इसलामिक स्टेट के आतंक्वादी हमले को कैसे अंजाम दिया आखिर इसलामिक स्टेट की रूस के राश्यपती व्लादे मिर्पोतिन और रूस की सीना से क्या दूश्मनी है आखिर क्यों इरान पर हमले करने बाला यही संगठन अब रूस के नागनिकों के खून का प्यासा हो गया है क्या योकरेन और रूस के बीट चल रहे युद्ध से भी इसलमले का कोई कनेक्शन है आखिर इस युद्ध को लेकर जैलन्स की पर बड़े बड़े सवाल क्यों खड़े किये जा रहे हैं अब इन सवालों पर हम चर्चा करने वाले हैं लेकिन सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि आखिर मॉस्को में हुआ क्या था तक दिल डहला देने वाली है रूस की राजधानी मॉस्को के अंदर एक कनसर्ट हॉल चल रहा था म्यूजिक फेस्टिबल हो रहा था इसमें बच्चे, महिलाएं, सभी आम लोग शामिन थे तभी अचानक इस्लामिक स्टेट खुरासान की 5-18 लोग उस कंसर्ट को देखने के लिए पहुँचे थे जब आतंखियों ने पारिंग करना शुरू किया तब लोगों को भागने का ठिकाना नहीं मिला हमलावरों ने पूरे कंसर्ट हाल को आग लगा दिए हाल में इतने सबदस धमाके हुए कि पूरे इमारत की चट बरबरा कर नीचे घिर गए प्रज़शला ट्रगेडिया, मुझ देश व क्रोकुस रबोताई पजारने, तोश्च वज़गराने उच्छ जामेतने व्या सबस्दस बाताई बूस्चाने बाता है व्यर्बरा को लोग्या बाता है रमिखनी ताहल की ताहलिकी एप्स, को सа ब钱 कि हम अलाओ का भी क्षटही है। झाल आवल लोग में लिह जात का वा लोगी जातAL जा है만 शौनल थाहल का उय वहाल इड़स्ट कि невीड का वह रहात Пश्तन वा-फ्पनी है यह थोचा का ध tentu उ चिहनो всем, семьям, в чью жизнь пришла страшная беда, раненым и пострадавшим. Выражаю глубокие, искренние соболезнования всем, кто потерял своих родных и близких. Вместе с вами скорбит вся страна, весь наш народ. 24 марта объявляю днём общенационального траура. की सुरक्षः अजिंसियों पर खड़ा हो रहा है क्योंकि रूस की सुरक्षः अजिंसियों को ना तो इस बात की भनग लगी कि इतना बड़ा आतंगवादी हमला सकता है और नहीं उन्होंने कोई सुरक्षा के उपाय किये और सबसे बड़ी बात ये कि आतंगवादी बहुत आराम से लोगों को मार कर मासूमों को गोली से छन्नी करके आसानी से कार में बैटके निकल बैटे सबसे हरान करने वाली बात ये है कि रूस के अंदर सेक्योर्टी एजन्सियों से इतनी बड़ी चूक अमेरिका के द्वारा सावधान किये जाने के बाद भी हुई है अमेरिका ने एक महीने पहले ही रूस की सुरक्षा एजन्सी को ये सूचना दे थी कि खुफिया रिपोर्ट्स है कि अफगानिस्तान में एक्टेव इस्लामिक स्टेट के आतंकवादी रूस के भीर भाड़ वाले इलाकों को बहुत बड़े आतंकवादी हमले की प्लैनिंग बना रहे है अमेरिका ने रूस के अधिकारियों को तो इस बात की जानकारी दी थी इसके अलावा रूस में मौझूद अमेरिका के दूताबास से भी अमेरिका के नागरिकों को अलोड जारी किया गया था कि आतंकवादी हमले से सावधान रहें और भीड़ भाड़वाले इलाखों में जाने से बचें रूस की सुरक्षा एजेंसी के इसलापरवाही ने रूस की सरकार को चोंका दिया है अब रूस के सामने चुनाथी ये है कि वो आतंकवादी हमला करने वालों को फोरन गिरवदार करें रूस की सुरक्षा एजेंसी इस स्वक्त मोस्को के सुरक्षा के लिए जी जान लगाए हुए है 11 लोगों को गिया गया है और आसी सम्हावन बाताज जारहिये कि येरवदारों वो गट ke Een Państ ले अवाल कर द추Sp języ कं team सहत बाती है पहते हैं सिंवी है । आत्र को उने जान लगाए है इस्लामिक स्टेट खुरासान आखिर क्या है इसको समझना भी जरूरी है खुरासान नाम उस क्षित्र के पुराने शब्द पर रखा गया है जिसमें इरान, तुर्पमेनिस्तान और अफगानिस्तान के कुछ हिस्से शामिल है ये आतंकी संगतन 2014 के अंत में पूर्वी अफगानिस्तान में उभरा जिसने तेजी से अत्यधिक तूर्था कर पूरी दुनिया को चौखा दिया इस्लामिक स्टेट आतंक पादी संगतन के एक ब्रांच के रूप में काम करने वाले IS-IS-K में अफगानिस्तान में अमेरिका की सेना ने भारी नुकसान पहुंचाया था अमेरिका ने कहा था कि साल 2021 में देश से अमेरिकी सैनिकों की वापसी के बाद से अफगानिस्तान में इस्लामिक स्टेट खुरासान जैसे आतंकी संगतनों के खिलाब खुफिया जानकारी विक्सित करने की उसकी ताकत में कमी आई है हाला कि फिर भी अमेरिका को मॉस्को अटैक की जानकारी पहले ही लग गई थी इसलामिक स्टेट खुरासान का अफगानिस्तान के अंदर और बाहर मस्जिदों में हमलों का खतरना के तिहास रहा है इसलामिक स्टेट खुरासान ने इरान में दो बंब विस्फोट किये थे जिसमें लगबग सौ लोग मारे गए थे जिसमें अमेरिकियों की निकासी के दोरान 13 अमेरिकी सैनिकों और कई नाखरे प्मारे गए थे यहां सवाल यह भी उटता है कि रूस की आर्मी से इस्लामिक स्टेट खुरासान की आखिर क्या दुश्मनी है इस्लामिक स्टेट रूस के राश्पती पुतीन का जमकर विरोत करता है क्योंकि पुतीन ने साल 2015 में हस्त चेप करके विपक्ष और इस्लामिक स्टेट के खलाब राश्पती अल-असद का समर्थन करके सीरिया के गहरुद में अल-असद को निर्नायक जीत दिलवादी थी यहां नोट करने वाली बात ये भी है कि इस्लामिक स्टेट एक सुन्नी बाहुद संग्ठने और अल-असद सिया मुस्लिम आएस-ाइस के अन आतंकियों को लगता है कि पुतिन की सरकार चेचन्या और सीरिया में हमले कर मुसल्मानों पर अत्याचार करती है अफगानिस्तान ने मुसल्मानों पर इसी तरह के अत्याचार रूस ने सोवियत काल के दौरान किये थे रूस पर पहले भी खतरना कातं की हमले हुए है 13 दिसम्बर 1999 को दक्षण पूरू मौस्को में 18 पंजिला अपार्टमेंट की इमारत में भम विस्पोट हुआ इस विस्पोट में 118 लोग मारे गए थे ये हमला अपार्टमेंट इमारतों पर हुए 5 हमलों में से एक था जिसमें मौस्को और दक्षणी रूस में दो हफ्तों के अंदर कुल 293 लोग मारे गए थे 23 अक्टूबर 2002 को 21 पुरुष और 19 महिला चेचनवे द्रोहियों के एक आतनकवादी ग्रुप ने मौस्को के टेब रोक का थेटर में एक संगीत कारेक्रम के दोरान धावा बोल दिया था और 800 से अधिक लोगों को बंधक बना लिया था सुरक्षा बलों के साथ गतिरो दो दिन और तीन रात तक चलता रहा ये तब समाप्थुआ जब सुरक्षा बलों ने हमलावरों पर काबू पाने के लिए धियेटर में गैस छोड़ी और फिर उन पर धावा बोल दिया कुल 130 बंधक मारे गए थे जिन में अधिकांश की मौत गैस से दम घुटने से होई थी पांच जुलाई 2003 को दो महिला आतंगाती हमलावरों ने मौसको के पास तुशीनो हवाई क्षित्र में एक रॉक कॉंसर्ट के दौरान खुद को उड़ा लिया जिसमें 15 लोगों की मौत हो गई और लगभग 50 लोग घायल हो गई 6 फरवरी 2004 को एक चेचन आतंगी ग्रुप ने सुबा के व्यस्त समय के दौरान खचाखच भरे मौसको मेट्रो में वम विस्टोट किये थे जिसमें 41 लोग मारे गए थे इसी आतंगी संग्ठन ने इरान पर भी हमले किये थे सबसे बड़ा हमला इरान के पूर्ब जनरल कासिम सुलिमानी की कबर के पास किया गया था क्योंकि कासिम सुलिमानी का भी सीरिया के अंदर जंग में एक बड़ा रोल था कासिम सुलिमानी की मदद से बशर अल असत को अपनी सत्ता दोबारा इस्थापित करने में मदद मिली थी धरसल इसी साल जनवरी के महीने में इरान के अंदर कासिम सुलिमानी की मौत की बरसी मनाने के लिए सुलिमानी की कबरगा के पास भारी भीड एकठा होई थी इरान की न्यूज एजनसी के मुताबिक उस स्वक्त विस फोटकों से भरे दो बीफ केस कब्विस्तान के बाहर में गेट के पास रखे गए थे इन में रिमोट कंट्रोल की मदद से ब्लास्ट किया गया था कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक जब सेक्योर्टी फोर्स मौके पर पहुंचने लगी तो भीड में दूसरा धमाका हुआ पहला धमाका इरानी सेना के पूरो जनरल सुलेमानी के पास हुआ था कुछ देर बाद ही दूसरा धमाका हुआ धमाके के बाद पूरा इलाखा दहल गया सुलिमानी की चौथी बरसी पर भारी संख्या में लोग कबर के पास जमा हुए थे धमाके में 103 लोग मारे गए थे इस हमले में भी इसलामिक स्टेट का नाम आया था रूस की राजधानी मौस्को में हुए भायानक आतंकी हमले को लेकर पूरो रूसी राजश्रबते दिमित्री मेद्वेदेव ने कड़ी प्रतित्रिया दि उन्होंने कहा कि मौस्को कॉंसर्ट स्थल पर हुए आतंकवादी हमले के अपराधियों पर बिना किसी दया भाव के कर्यवाई की जानी चाहिए रूसी समचार एजेंसी आर्टी के मुताबिक दिमित्री मेद्वेदेव ने कहा आतंकवादी जवाब में केवल आतंक की भाषा समचते हैं अगर थाकत का मुकाबला थाकत से नहीं किया जाता है आतंकवादियों को मौत के घाट नहीं उतारा जाता है और आतंकवादियों के परिवारों पर कर्यवाई नहीं की जाती है तो जहांच या ट्रायल का कोई फायदा नहीं है आतंक से निपटने के लिए यही दुनिया का तरीका है वहीं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने इस आतंकी हमली की निंदा की है साथ ही उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा अमेरिका भी इसमें योक्रेन के साथ खड़ा हो किया है अमेरिका की राश्ट्रिय सुरक्षा परिशत के प्रवक्ता जॉन किर्वी ने कहा कि हमले की तस्वीरें डराओनी है त्विलहाद हमले में योक्रेन की भूमिका का कोई संकेत नहीं है अमेरिका इस संबंध में जानकारी जुटा रहा है, योक्रेन या योक्रेनी लोग गोलिबारी में शामिल नहीं है अज शुटा इस नहीं आता है, यह झाल रहा है कि I C. युटा ये बडिकति लाटि अैसको बडिका पार जुटारी में ले युटा यू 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 सशो वे झाल एकि युटा यू जा मोज यू जाहा है थै। यू यू जिड पो एकि लोक्नाज़ाद कि लिकर खूज दा में this is gonna be a tough day so our thoughts are with them